हेलो गाइस, आपका मेरे चैनल स्मार्ट स्टडी में स्वागत है। आज हम डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन की तरफ से दी जाने वाली वर्कशीट नंबर 21 करेंगे, जो कि class 8 की है और सब्जेक्ट है साइंस। ये वर्कशीट 28 सितंबर 2021 की है।
पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए देखते हैं आज की worksheet displacement reaction. We have learned that some metal are very reactive and some are less reactive. Also some metal do not react with anyone. बेटा पिछली वर्कशीट में हमने मेटल्स और नॉन मेटल्स के बारे में समझा था कि कुछ मेटल्स जो बहुत ज़्यादा रिएक्टिव होती हैं और कुछ मेटल्स लेस रिएक्टिव होती हैं, और कुछ मेटल्स ऐसी थी जिनकी जो बिल्कुल भी रिएक्शन नहीं कर रही थी। Now we will learn about the reactivity of the metal with the help of displacement reaction. आज हम जो मेटल की रिएक्टिविटी के बारे में जानेंगे किसकी हेल्प से, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन के थ्रू। तो आइए समझते हैं डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन क्या है बेटा। देखिए डिस्प्लेसमेंट का मतलब होता है कि एक से हटाकर उसे दूसरी जगह कर देना। अगर कोई कॉम्बिनेशन बना हुआ है उसको हटाकर अलग कर देना, इसे हम क्या कहते हैं, डिस्प्लेसमेंट। तो आइए समझते हैं बेटा। देखिए take 500 ml beaker and label them A B C D E. 100 ml के आपको 5 बीकर लेने हैं, उन पर A B C D E आपको लेबल करना है। Take about 50 ml water in each beaker, 50 ml water each beaker में लेना है आपको। Dissolve in each beaker as a teaspoonful of each substance as given. अब यहाँ पे कुछ सब्सटेंस दिए गए हैं जिन्हें आपको क्या करना है, उस वाटर में मिक्स करना है, डिसॉल्व करना है। तो देखिए ए, सबसे पहले ए दिया गया, ए में आपको क्या करना है, कॉपर सल्फेट का सोल्यूशन। देखो ए में कॉपर सल्फेट का सोल्यूशन डालना है और जिंक ग्रेन्यूल्स जेड एन डालना है, ठीक है। बी में copper sulphate and iron nails, F E लोहा जिसे कहते हैं। सी में zinc sulphate and copper turnings, ठीक है। डी में iron sulphate and copper trimmings and E में देखिए zinc sulphate and iron nails. तो देखो क्या कहा गया है बेटा, बेसिकली यहाँ पे हमने क्या डाला, कॉपर सल्फेट डाला और जेड एन डाला। सी यू एस ओ फोर का सॉल्यूशन है और उसके अंदर हमने जेड एन डाला, ठीक है। नेक्स्ट में हमने सी यू एस ओ फोर का सॉल्यूशन है और हमने एफ ई डाला, ठीक है। इसी तरह ई में Z N F Z N S O four का सोल्यूशन लिया है हमने, जिंक सल्फेट का सोल्यूशन लिया है और उसके अंदर हमने सी you copper डाला है, यहाँ पे कॉपर डाला है, ठीक है। डी में हमने क्या लिया है, iron sulphate F E S O four, F E S O four का सोल्यूशन है और हमने कॉपर डाला है इसके अंदर, किसमें, डी में। अब ई में देखो क्या डाला है हमने, Z N S O four plus F E, यहाँ पे Z N S O four और एफ ई हमने डाला है। अब देखो फर्स्ट बिफोर जब हमने डाला है तब ये था, उसके बाद में नेक्स्ट देखो रिजल्ट क्या हुआ, कैसे कन्वर्ट हो गया। देखो ए क्या हो गया, पूरी तरह से चेंज हो गया, बी भी यहाँ पे पूरी तरह से चेंज हो गया, लेकिन C D E, C D E में कोई चेंजेस नहीं आया। तो ऐसा क्यों हुआ है इसके बारे में हम जानते हैं। तो पहले समझते हैं। देखो बेटा फर्स्ट में क्या था, C U S O four solution के अंदर था और हमने जिंक डाला, इसके अंदर जेड एन डाला। अब होता क्या है, जो भी मेटल ज़्यादा रिएक्टिव होगा वो दिखाएगा अपनी रिएक्टिविटी, और वो क्या करेगा, यहाँ पे Zn जो है वो ज़्यादा रिएक्टिवल है कॉपर से। C U S, C U S O four में सी you copper है ना, सी you metal है, तो जो Zn metal है वो सी you metal से ज़्यादा पावरफुल है। वो क्या करेगा, इसको यहाँ से हटा देगा और इसको अलग कर देगा, और क्या करेगा, खुद यहाँ पर आकर अटैच हो जाएगा। जब खुद अटैच होगा तो क्या बन जाएगा, Z N S O four. थोड़ा सा समझो बेटा इसको, ये खुद इसके साथ में जुड़ गया, इसने क्या बनाया, Z N S O four. अब सी यू को उसने हटा दिया और सी यू को क्या कर दिया, अलग कर दिया जेड। तो इस तरह से रिएक्शन हुई, Z N S O four बन गया और सी यू बन गया। अब हुआ क्या इस रिएक्शन से, देखो इस रिएक्शन को हम डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन बोलते हैं। डिस्प्लेसमेंट मतलब कि इसने क्या कर दिया, इसको इसकी जगह से इसको हटा दिया है, डिस्प्लेस कर दिया इसको। Zn ज़्यादा, देखो एक्चुअल में ऐसा होता है जो ज़्यादा पावरफुल होता है वो कमज़ोर को हटा देता है, तो यहीं पे भी ऐसा ही रिएक्टिविटी मेटल्स के साथ में होती है। Zn यहाँ पे ज़्यादा पावरफुल है, उसने Cu को हटाकर खुद उसकी जगह पर बैठ गया और Cu को अलग कर दिया। तो ये होती है डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। देखिए क्या लिखा गया, observation in beaker A Zn displace copper from copper sulphate. Zn ने क्या किया, Cu को कॉपर को कॉपर सल्फेट से अलग कर दिया। That is why the blue colour of copper sulphate, copper sulphate का कलर यहाँ पे क्या था, ब्लू था, डिसअपेयर। यहाँ पे देखो क्या हो गया, डिसअपेयर हो गया। डिसअपेयर जो कॉपर सल्फेट का, जो क्योंकि कॉपर सल्फेट हट गया ना, तो कॉपर सल्फेट का जो सोल्यूशन का कलर है वो भी चेंज हो जाएगा। तो पहले कैसा था, ब्लू कलर था, जो चेंज हो गया, डिसअपेयर हो गया। And a powdery red mass of the copper in deposit in the bottom of the beaker. और रेड मास देखो यहाँ पे डार्क रेड कलर का, यहाँ पे ब्राउन, डार्क ब्राउन जिसे कहेंगे, रेड कलर का मास यहाँ पे हमें दिखाई दे रहा है कॉपर का। ये था फर्स्ट में डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। अब हम सेकंड में देखते हैं। सेकंड में देखो क्या किया इन्होंने, सी यू एस ओ फोर लिया था, है ना, और उसमें अब उन्होंने एफ ई डाल दिया, आयरन डाल दिया, ठीक है। अब यहाँ पे सेकंड फिर बात है, एफ ई जो है वो ज़्यादा ताकतवर है सी यू से। कॉपर जो मेटल है वो क्या है, जो एफ ई मेटल है, आयरन है, वो भी सी यू से ज़्यादा है, और जो ज़्यादा होगा वो इसको हटा देगा, यहाँ से इसको हटा देगा, इसको अलग कर देगा, तो क्या बन जाएगा, F E S O four, और क्या बन जाएगा, सी यू, सी यू अलग हो जाएगा फिर। तो देखो हुआ क्या, अब उसकी वजह से इसका कलर ब्लू से कैसा हो गया, ग्रीन कलर हो गया। तो देखो क्या लिखा है इन बीकर, यहाँ पे फर्स्ट में देखो रिएक्शन भी दी गई है, copper sulphate C U S O four plus Z N. तो जेड एन यहाँ पे चला जाता है और कॉपर यहाँ से हट जाता है, तो क्या होगा, Z N S O four zinc sulphate, और यहाँ क्या बन गया, कॉपर अलग हो गया। अब बी में देखते हैं reaction, in beaker B iron sulph iron displace copper from copper sulphate. Iron ने कॉपर सल्फेट में से कॉपर को अलग कर दिया, डिस्प्लेस कर दिया। सेम वही रिएक्शन होगी, देखो copper sulphate C U S O four plus iron F E, जब अलग किया तो फेरस सल्फेट बना, एफ ई यहाँ पे आ गया, F E S O four बना, और सी यू फिर यहाँ पे अलग हो गया, कॉपर अलग हो गया। लेकिन अब है कि नेक्स्ट जो तीन रिएक्शन थी उनमें कोई भी रिएक्शन नहीं हुई, सेम क्यों रही, तो आइए समझते, देखो सेम क्यों रही, यहाँ से लेते हैं। हमारे पास में सॉल्यूशन किसका था, Z N S O four का, और हमने क्या डाल दिया इसके अंदर, कॉपर। तो हमें तो पता ही है ना कि जेड एन ज़्यादा पावरफुल है, अभी हमने देखा है पहली दो रिएक्शन में कि जेड एन ज़्यादा पावरफुल है। जब जेड एन ज़्यादा पावरफुल है तो वो सी यू को क्यों आने देगा, इसलिए कुछ नहीं होगा, यहाँ पे Z N S O four ही रहेगा, सी यू, सी यू ही रहेगा, तो कोई रिएक्शन नहीं हुई। अब सेकंड में देखो क्या हुआ है, सेकंड में, सेकंड में फिर आयरन सल्फेट है, सेम वही बात है, F E S O four है और सी यू की रिएक्शन करवाई गई है। तो एफ ई तो सी यू से पहले ही मजबूत है, ताकतवर है, तो वो फिर उसको नहीं जाने देगा, अपनी जगह नहीं छोड़ेगा, जिससे कि क्या बना रहेगा, F E S O four बना रहेगा और सी यू बना रहेगा, इसलिए कोई रिएक्शन नहीं हुई। अब नेक्स्ट देखते हैं Z N S O four जो ई में थी, Z N S O four और एफ ई की रिएक्शन करवाई, Z N S O four और एफ ई की रिएक्शन करवाई। अब यहाँ पे देखो जो जेड एन है वो एफ ई से भी मजबूत है, एफ ई से भी ज़्यादा ताकतवर है, ज़्यादा रिएक्टेबल है, तो जेड एन भी अपनी मूवमेंट नहीं दिखाता, नहीं जाता है दूसरी तरफ, तो यहाँ पे भी कोई रिएक्शन नहीं होती। जो आफ्टर इसके रिएक्शन के बाद में भी यही सेम रहता है, Z N S O four और एफ ई रहता है, इसलिए कोई भी रिएक्शन यहाँ पे नहीं होती इन तीनों केसेज में। आइए इसे समझते हैं। अब इसको ध्यान से समझना बेटा। देखो we notice that there is no reaction in beaker C D E. हमने देखा कि सी डी ई में कोई रिएक्शन नहीं हुई। The rule here is that a more reactive metal can displace less reactive metal. हमने ये बिल्कुल अच्छे से देखा, जेड एन और एफ ई ने सी यू को रिप्लेस कर दिया था। जो, जो मोर रिएक्टिव मेटल था वो क्या कर रहा था, जो लेस रिएक्टिव मेटल को डिस्प्लेस कर रहा था। But less reactive metal can not displace a more reactive metal. और हमने ये भी देखा जो लेस रिएक्टिव था सी यू, सी यू ने Z N S O four में से जेड एन को अलग नहीं किया। हमने ये भी देखा कि जो लेस रिएक्टिव है वो उसको मोर को, जो मोर पावरफुल है उसे अलग नहीं कर पा रहा था। ये तो रूल है ना बच्चे, देखो that's why there is no displacement reaction take place in beaker C D E, इसीलिए वहाँ पे कोई रिएक्शन हुई नहीं। So we can conclude that more reactive metal displace less reactive metal from their compound in aqueous solution. Aqueous solution मतलब जलीय विलयन, जिसमें पानी डाला जाए, जलीय विलयन। अगर ऐसा अगर तुम, अ, वैसे ही सॉल्यूशन रखोगे जेड एन सी यू तो उनमें कोई रिएक्शन नहीं होगा, लेकिन उसका एक्वस मीडियम रखोगे, एक्वस सॉल्यूशन रखोगे, तब क्या होगा, जो मोर रिएक्टिव मेटल होगा वो अपनी रिएक्शन शो करेगा। देखो यहाँ पे दिया गया है जेड एन सबसे ज़्यादा पावरफुल है, फिर एफ ई है और फिर सी यू है। तो अब हम करते हैं इसके क्वेश्चन आंसर। देखिए क्या क्वेश्चन है, what is the colour of the copper sulphate and copper. Copper sulphate का सॉल्यूशन का, अ, जो कलर है वो कैसा था बेटा, ब्लू कलर, ठीक है, ये था कॉपर सल्फेट का। एंड, अ, जो कॉपर का कलर कैसा होता है, red mass of copper. Copper का कलर कैसा होता है, रेड मास। तो ये हो जाएगा फर्स्ट का आंसर। कॉपर सल्फेट का कलर कैसा है, blue colour, and copper, uh, copper sulphate का कलर कैसा है, ब्लू, एंड कॉपर का कैसा है, रेड मास ऑफ कॉपर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, why is the copper can not displace zinc from itself salt solution. जब कॉपर का सॉल्यूशन था उसमें से कॉपर, कॉपर अलग क्यों नहीं हुआ, बताइए। अभी समझाया है मैंने, कॉपर क्या है, जिंक जो है मोर पावरफुल है, मोर रिएक्टेबल है, जबकि जो कॉपर है वो लेस रिएक्टिव है, इसीलिए क्या हुआ था, जो कॉपर था वो जेड एन को अलग नहीं कर पाता है। तो आइए करते हैं इसका आंसर हम। देखिए answer number 2, the reactivity of copper metal is less than zinc, hence copper does not displace zinc. इसीलिए क्या किया था, जो जिंक था, जो कॉपर है वो जिंक को अलग नहीं कर पाया है। The reactivity of copper metal is less than zinc. Zinc से रिएक्टिविटी क्या है उसकी कम है कॉपर की, इसीलिए कॉपर जो है उसको अलग नहीं कर पाया। तो आइए करते हैं क्वेश्चन नंबर 3।
क्वेश्चन नंबर थ्री बेटा, arranging iron and copper metal is decreasing order of their reactivity. Decreasing order में निकालना है तो बेटा सबसे ज़्यादा पावरफुल कौन है? Zn, उसके बाद कौन है? Fe, एंड लास्ट में कौन है? कॉपर। तो ये इसका हो जाएगा आंसर, आंसर नंबर हमारा थ्री। तो सबसे ज़्यादा रिएक्टिविटी किसकी दिखाई हमने? जिंक की सबसे ज़्यादा रिएक्टिविटी है, उसके बाद है Fe की उससे कम है एंड कॉपर की सबसे कम रिएक्टिविटी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, What happen when an iron nail is placed in a copper sulphate solution? Iron nail को जब कॉपर सल्फेट के सॉल्यूशन में रखा जाता है तो जो सॉल्यूशन है वो ग्रीन हो जाएगा। क्यों? क्योंकि क्या हुआ था, आयरन नेल Fe ने क्या किया था, सी यू एस ओ फोर में से, ए, सी यू को डिस्प्लेस कर दिया। तो आइए करते हैं इसका आंसर हम। Answer number four, when the iron nail is placed in a solution of copper sulphate, जब कॉपर सल्फेट के सॉल्यूशन में आयरन नेल को प्लेस किया जाता है, आयरन डिस्प्लेस कॉपर, आयरन क्या करता है, कॉपर को डिस्प्लेस कर देता है टू फॉर्म आयरन सल्फेट। और क्या अपने देता है, आयरन सल्फेट। हमने देखा था सी यू, हमने क्या देखा था, सी यू एस ओ फोर में जब हमने एफ ई को ऐड किया था, एफ ई नेल डाला था उसके अंदर आयरन नेल, तब क्या हुआ था, F E S O four बन गया था, है ना, आयरन सल्फेट, ये हमारा आयरन सल्फेट बन गया। और क्या हो जाता है, इसके अलावा सी यू को डिस्प्लेस कर देता है and the solution and the colour of the solution become green, और सॉल्यूशन का कलर कैसा हो जाता है, ग्रीन। तो ये है फोर्थ क्वेश्चन। अब हम करते हैं फिफ्थ क्वेश्चन बेटा। Question number fifth, complete the reaction Z N dash plus zinc sulphate plus Z N S O four and copper. क्या बनेगा बेटा, यहाँ पे क्या आएगा, C U S O four. Very good, यहाँ पे क्या आएगा, सी यू एस ओ फोर। आप ये भी लिख दीजिएगा कॉपर सल्फेट, ठीक है, ऊपर से और अच्छे से देख लीजिएगा बेटा, ठीक है। क्या बन जाएगा, कॉपर सल्फेट। यहाँ पे सी यू एस ओ फोर आएगा तभी तो वो Z N S O four बनेगा ना, तो क्या आ जाएगा, कॉपर सल्फेट। डैश की जगह क्या आ जाएगा बेटा, कॉपर सल्फेट। तो बेटा आज की जो वर्कशीट है वो कंप्लीट होती है। वर्कशीट कंप्लीट करके अपने टीचर से चेक कराइए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students.